Welcome to uppsc manthan. आज 26 अगस्त 2020 है और 26 अगस्त 2020 से related most important current affair को हम लोग पढ़ेंगे और उससे जुड़े हुए फैक्ट को भी समझेंगे। तथा जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, अमेरिका में रिपब्लिकन पार्टी ने किसे राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के रूप में फिर से नामित किया है? तो अमेरिका के रिपब्लिकन पार्टी ने डोनाल्ड ट्रंप को राष्ट्रपति पद के लिए और माइक पेंस को उपराष्ट्रपति पद के लिए फिर से नामित किया है। यानी यहाँ पर ऑप्शन डी, ए और बी जो है दोनों सही है। अमेरिका में राष्ट्रपति पद के चुनाव में रिपब्लिकन पार्टी ने राष्ट्रपति उम्मीदवार के रूप में डोनाल्ड ट्रंप को तथा उपराष्ट्रपति के लिए माइक पेंस को फिर से चुनने की घोषणा की है। जबकि डेमोक्रेटिक पार्टी से डोनाल्ड ट्रंप के मुख्य प्रतिद्वंदी जो हैं जो बाइडन हैं। जो बाइडन कौन है? यह डेमोक्रेटिक पार्टी के राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार हैं जो कि डोनाल्ड ट्रंप के मुख्य प्रतिद्वंदी हैं। और वहीं डेमोक्रेटिक पार्टी से कमला हैरिस जो है उपराष्ट्रपति पद की उम्मीदवार हैं। कमला हैरिस जो है माइक पेंस की मुख्य प्रतिद्वंदी हैं। बता दें कि कमला हैरिस जो है भारतीय मूल की हैं। अमेरिकी राष्ट्रपति का चुनाव जो है नवंबर 2020 में होना है और यह चुनाव जो है उनसठवां राष्ट्रपति चुनाव है, 59वां। अमेरिकी संविधान के अनुच्छेद 2 के अनुसार एक व्यक्ति को अमेरिकी राष्ट्रपति के रूप में सेवा करने के लिए अमेरिकी नागरिक होना आवश्यक है तथा उसकी जो उम्र है वह 35 वर्ष होनी चाहिए। अमेरिकी संविधान के 22वें संशोधन में कहा गया है कि एक व्यक्ति जो है दो बार से अधिक राष्ट्रपति नहीं चुना जा सकता है। राष्ट्रपति का चुनाव जो है प्रतिनिधि सभा और सीनेट के चुनाव के साथ-साथ होता है। यहाँ पर ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, क्वेश्चन आ सकता है कि रिपब्लिकन पार्टी से मुख्य उम्मीदवार कौन है और डेमोक्रेटिक पार्टी से मुख्य उम्मीदवार कौन है। तो रिपब्लिकन पार्टी से जो है डोनाल्ड ट्रंप हैं और जो है डेमोक्रेटिक पार्टी से जो है जो बाइडन राष्ट्रपति के लिए मुख्य उम्मीदवार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईएलओ रिपोर्ट के अनुसार भारत में कोविड नाइन्टीन के कारण लगभग कितने लाख युवाओं को अपनी नौकरी से हाथ धोना पड़ा है? तो आईएलओ जो है अंतर्राष्ट्रीय एक संगठन है, इसने अपने हाल ही में अभी एक रिपोर्ट जारी की है और उसके अनुसार जो है भारत में 41 लाख युवाओं को अपने नौकरी से हाथ धोना पड़ा है। किसकी वजह से? कोविड नाइन्टीन के चलते। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन आईएलओ और एशियाई विकास बैंक ने Tagline Covid nineteen youth employment crisis in Asia and Pacific पर एक संयुक्त रिपोर्ट तैयार की है। किसने की है? आईएलओ और एशियाई विकास बैंक एडीबी ने। यह रिपोर्ट कहती है कि कोविड नाइन्टीन संकट के कारण लगभग 41 लाख भारतीय युवाओं को अपनी नौकरी से हाथ धोना पड़ा है। अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के द्वारा संयुक्त रूप से तैयार की गई रिपोर्ट कहती है कि नौकरी के नुकसान का बड़ा प्रतिशत जो है खेत और निर्माण क्षेत्र से जुड़े श्रमिकों को झेलना पड़ सकता है। किसको? जो लोग खेती से जुड़े हुए हैं और निर्माण क्षेत्र से, उनको सबसे ज़्यादा नुकसान हुआ है कोविड नाइन्टीन के कारण। एशियाई और प्रशांत क्षेत्र के तेरह देशों में लगभग एक से डेढ़ करोड़ युवा अपनी नौकरी खो सकते हैं। कहाँ पर? एशियाई और प्रशांत क्षेत्र में। एशिया और प्रशांत क्षेत्र में सबसे अधिक नौकरियां जो हैं पाकिस्तान में जाएंगी और इसके बाद भारत में जाएंगी। भारत में बेरोजगारी दर बढ़कर जो है बत्तीस दशमलव दो प्रतिशत पहुंच गया है। हालांकि इस क्षेत्र में सभी देशों में श्रीलंका में बेरोजगारी दर जो है सैंतीस दशमलव आठ प्रतिशत पहुंच गया है। इस कोविड नाइन्टीन के कारण जो है सबसे अधिक नुकसान जो है पंद्रह से चौबीस वर्ष की आयु के युवाओं को झेलना पड़ रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजमार्ग मंत्री जो है नितिन गडकरी ने हाल ही में किस राज्य में 45 राजमार्ग परियोजनाओं का उद्घाटन किया है? तो राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने अभी हाल ही में मध्य प्रदेश में जो है 45 राजमार्ग परियोजनाओं की घोषणा की है या उद्घाटन की है। मध्य प्रदेश, तो मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? तो शिवराज सिंह चौहान हैं और राज्यपाल जो है आनंदीबेन पटेल है। आनंदीबेन पटेल जो है उत्तर प्रदेश की भी जो है राज्यपाल हैं। केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग तथा सूक्ष्म लघु और मध्यम उपक्रम मंत्री नितिन गडकरी ने मध्य प्रदेश में एक वर्चुअल कार्यक्रम के तहत 45 राजमार्ग परियोजनाओं का उद्घाटन किया है, जिसकी अध्यक्षता जो है मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने की है तथा साथ में ही जो है देश के प्रत्येक जिले में चालक प्रशिक्षण स्कूल खोलने की घोषणा की है। किसने घोषणा की है? तो नितिन गडकरी ने की है। इन परियोजनाओं में एक हज़ार तीन सौ इकसठ किलोमीटर लंबी सड़क, दो ओवर ब्रिज और छह पुलों का निर्माण शामिल है। इन पर ग्यारह हज़ार चार सौ सत्ताईस करोड़ रुपए की लागत आएगी। श्री गडकरी ने कहा कि देश में हर वर्ष पाँच लाख दुर्घटनाएं होती हैं, जिसमें डेढ़ लाख लोगों की जान जाती है। यह क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन आ सकता है कि साल भर में भारत में कितने लाख लोगों का मृत्यु जो है सड़क दुर्घटनाओं में होता है? तो डेढ़ लाख लोगों की मृत्यु जो है सड़क दुर्घटनाओं में होता है। मृतकों में से अधिकतर की जो आयु होती है वो 18 से 24 वर्ष के बीच होती है। भारत सरकार ने जीरो रोड मृत्यु का लक्ष्य जो है 2030 तक रखा है, यानी जो डेढ़ लाख ये मृत्यु होती है हर साल, इस आंकड़े को जीरो पर भारत सरकार 2030 तक करेगी। इस परियोजना से न केवल दुर्घटनाओं की कमी होगी बल्कि युवाओं में कुशलता का विकास होगा। श्री गडकरी ने मध्य प्रदेश के लिए 7000 करोड़ रुपए लागत की सड़क परियोजनाओं की घोषणा की है। कितना? 7000 करोड़ रुपए की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वच्छता ही सेवा पुरस्कार किस नवरत्न कंपनी को प्रदान किया गया है? तो स्वच्छता ही सेवा जो है नवरत्न कंपनी NLCIL को प्रदान किया गया है, यानी यहाँ पर ऑप्शन डी सही है। भारत सरकार के नवरत्न NLC India limited NLCIL ने स्वच्छता ही सेवा कार्यक्रम के कार्यान्वयन में अत्यंत मूल्यवान योगदान देने के लिए यह पुरस्कार जीता है। NLCIL के CMD जो है राकेश कुमार ने NLCIL के प्रयासों को पूरी नेवेली को प्लास्टिक मुक्त, स्वच्छ और हरे भरे परिसर में बदलने और स्वच्छता ही सेवा 2019 पुरस्कार की घोषणा करने का प्रयास किया था। स्वच्छता ही सेवा कार्यक्रम जो है माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी द्वारा सितंबर 2019 में शुरू किया गया था। यह स्वच्छ भारत मिशन का ही एक पहल है। NLCIL ने इस कार्यक्रम को दो चरणों में लागू किया था। पहला चरण 11 सितंबर 2019 से 2 नवंबर 2019 के बीच और दूसरा चरण 3 अक्टूबर से 27 अक्टूबर 2019 के बीच लागू किया था। NLCIL की स्थापना जो है 1956 में की गई थी और इसका मुख्यालय जो है नेवेली चेन्नई में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पोर्ट और समुद्री क्षेत्र में विकास के लिए शिपिंग और किस मंत्रालय के बीच समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए हैं? तो पोर्ट और जो है शिपिंग मंत्रालय और जो है किस मंत्रालय के बीच किया गया है समझौता? तो MSMD मंत्रालय के बीच यह समझौता किया गया है, यानी ऑप्शन ए MSMD यहाँ पर सही है।
पोर्ट मेरीटाइम क्षेत्रों में जनशक्ति के कौशल को फिर से भरने, फिर से तैयार करने और अपग्रेड करने के लिए नौवहन मंत्रालय जो है और कौशल विकास उद्यमिता मंत्रालय एमएसडीई के बीच एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया गया है। एमएसडीई के लिए केंद्रीय मंत्री डॉक्टर महेंद्र नाथ पांडे जो है, वहीं राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार मनसुख लक्ष्मण भाई मंडाविया और राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार एमएसडीई राजकुमार सिंह की उपस्थिति में सहमति पत्र पर हस्ताक्षर किए गए हैं। इसका उद्देश्य क्या है? समझौते ज्ञापन का उद्देश्य जो है तटीय क्षेत्रों के युवाओं पर ध्यान केंद्रित करने के साथ ही समुद्री क्षेत्र में रोजगार के विशाल अवसरों का लाभ उठाने के लिए उनके कौशल सेटों को बनाने और प्रमाणित करने में व्यक्तियों की मदद करना ही इस समझौते का मुख्य उद्देश्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुसेना ने वायुसेना ने कैरियर से संबंधित जानकारी प्रदान करने के लिए किस मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है? तो वायुसेना ने कैरियर से संबंधित जानकारी प्रदान करने के लिए माई आई ए एफ जो है यह एप्लीकेशन या ऐप जो है लॉन्च किया है, यानी ऑप्शन ए यहाँ पर माई आई ए एफ जो है सही है। वायुसेना प्रमुख जो है राकेश कुमार सिंह भदौरिया ने भारतीय वायुसेना में शामिल होने के इच्छुक उम्मीदवारों को कैरियर से संबंधित जानकारी और विवरण प्रदान करने के लिए माई आई ए एफ नामक एक मोबाइल नया एप्लीकेशन लॉन्च किया है। डिजिटल इंडिया पहल के तहत लॉन्च किए गए इस ऐप को centre for development of advance computing के सहयोग से विकसित किया गया है। यह ऐप सिंगल डिजिटल प्लेटफॉर्म के रूप में कार्य करेगा, जहां उपयोगकर्ता भारतीय वायुसेना में अधिकारियों और एयरमैन दोनों के लिए चयन प्रक्रिया, प्रशिक्षण पाठ्यक्रम, वेतन और भत्ते आदि के विवरण की जानकारी हासिल कर सकेंगे। भारतीय वायुसेना की स्थापना कब हुआ था? तो 8 अक्टूबर उन्नीस सौ थर्टी टू, बत्तीस में हुआ था और इसका मुख्यालय जो है नई दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में महिला ब्रिटिश ओपन 2020 खिताब किसने जीता है? तो सोफिया पोपोव ने महिला ब्रिटिश ओपन 2020 खिताब जीत लिया है, यानी यहाँ पर ऑप्शन बी सोफिया पोपोव सही है। जर्मनी की गोल्फर सोफिया पोपोव ने स्कॉटलैंड के रॉयल ट्रायन में दो स्ट्रोक से थाईलैंड की जैस्मीन सुवानापुरा को हराकर वीमेन ब्रिटिश ओपन 2020 का खिताब जीत लिया है। इसके खिताब के साथ ही सोफिया एलपीजीए टूर का प्रमुख खिताब जीतने वाली जर्मनी की पहली महिला गोल्फर भी बन गई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है।
यूईएफए चैंपियंस लीग 2019-20 किस फुटबॉल क्लब ने जीता है? तो इस चैंपियंस लीग को बायर्न म्यूनिख जो है, ये फुटबॉल लीग है, इसने फुटबॉल क्लब ने यह जो है चैंपियंस लीग जीत लिया है, यानी ऑप्शन बी बायर्न म्यूनिख सही है। जर्मन पेशेवर स्पोर्ट्स क्लब बायर्न म्यूनिख ने पेरिस सेंट जर्मेन को एक जीरो से हराकर यूईएफए चैंपियंस लीग 2019-20 का खिताब अपने नाम कर लिया है। यह फाइनल पुर्तगाल के लिस्बन में खेला गया था। इसके साथ ही बायर्न म्यूनिख पहले यूरोपीय कप विजेता बन गया है, जिसने टूर्नामेंट के दौरान जो है अपने सभी मैच जीते हैं। बायर्न म्यूनिख का यह छठा यूरोपीय चैंपियंस लीग खिताब है। ये था आज का हमारा प्रमुख मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। हमारे इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक, शेयर और कमेंट करें और जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं वो लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।